बॉलिवुड की सबसे जादा शादी करने वाले की टॉप टेन हिरोई ने नमबर बन तो सबसे बड़ी पॉलिटीशन रही है नमबर टेन नीलम कुठारी हर किसी को अपना पहला प्यार ही सचा प्यार मिल जाए ऐसा होता नहीं है हम ऐसा इसलिए बोल रहे क्योंकि बॉलिवुड की जानीवानी अक्रस रही नीलम कुठारी को भी इनका प्यार दूसरी शादी से मिला 80's और 90's की पॉपलर अक्रस नीलम कुठारी के पास शादी के प्रपोजल की तो कोई कमी ही नहीं दी पर इनका दिर आया रिशी सेटिया पर चोकी एक यूके के बिजनसमैन के रईस बेटे थे इन्होंने रिशी से साल 2000 में बैंकॉक में बड़े ही धुमधाम से शादी रचाए पर दोनों की शादी में वो बात नहीं रही जिससे नीलम खुश रह सके बस इसी सब के चलते शादी बहुत लंबी चल नहीं सकी और दोनों के बीच डाइवॉर्स हो गया डिवॉर्स के बाद साल 2011 में नीलम ने एक्टर समी सोनी से शादी रचाई और दो साल बाद दोनों ने एक बच्चे को अडॉप भी किया जिससे ये कपल अहाना नाम से बुलाते हैं फिलाल दोनों के बीच कमाल की अंडरस्टैंडिंग और केमेस्ट्री देखने को मिलती है फिल्म और टेलिविजन शोज में काम कर चुकी तनाज इरानी आपके लिए डेफिरेटली कोई नया नाम नहीं होगा आप मेंसे बहुत लोग अगर इन्हें नाम से नहीं जानते हैं तो चेहरे से तो बेशक पहचानते होंगे यार पर इनके साथ भी एक अंससस्पुल मैरिज का टैग लगा हुआ है जी हां तनाज की पहली शादी लंबे समय तक नहीं चली हलागी इनकी पहली शादी शेखर गुपता से काफी कम उम्र में ही कर दी गए थी जिसके चलते उन्होंने केवर 20 साल के उम्र में ही अपने बेटी को जन्म दिया और खराब बॉंडिंग के चलते दोनों का डिवार्स हो गया और तनाज ने अक्टिंग की दुनिया में काम करना शुरू किया और इसी दोरान अक्टर्स की मुलाकात अक्टर बख्तियार इरानी से हुई जहां दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू किया और फिर कुछ समय बाद शादी कर ली और अब दोनों के दो बड़े बड़े प्यारे बच्चे हैं तनाज की पहली बेटी आज भी उनके एक्स हस्बेंड के साथ रहती है डेली ग्राई में पुलिस ऑफिसर का किरदार निभाने वाली शेफाली शाह की आक्टिंग स्किल्स को तो आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं इन्हें अपनी कमाल की आक्टिंग के चलते कई अवार्ड भी मिल चुके फिल्मों की बात करें तो इन्होंने हाली में डार्लिंग्स मूवी में आली अभट की मागा किरदार निभाया है जो की लाजवाब है प्रोफेशनल लाइफ तो इनकी हिट है पर परस्नल लाइफ में ना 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 शिफाली को कई अप एंड डाउंस देखने को मिले हैं जिसमें इनकी पहली शादी अंसक्सेस्पुल रही इन्होंने पहली शादी जाने वाने टीवी आक्टर हर श्चाय से की जो की लंबे समय तक नहीं चल सकी हाला कि दोनों की शादी एक नोट पर खतम नहीं हुई लेकिन शिफाली ने इन सब से मूव ओन किया और अपना पूरा फोकस अपने करियर पर लगा दिया लेकिन प्यार अपना रास्ता ढोण ही लेता है इनकी लाइफ में भी ऐसा ही कुछ हुआ एक समय ऐसा भी आया जब शिफाली को विपुल अमरितलाल शाह से प्यार हो गया और जो की एक फिल्म प्रोड्यूसर और डिरेक्टर है जिसके बाद दोनों ने डिसेंबर 2016 में सबहराने वाली और सभी को लुभाने वाली डिपका कुकर का नाम भी इस लिस्ट में आता है। शोईब ने दीपिका की जिंदगी पूरी तरह से बदल दी दोनों साथ में काफी कुछ थी जिस वज़े से बहुत सोचने समझने के बाद दीपिका दूसरी शादी के लिए त्यार हुई वैसे आपको बदा दे कि इनकी पहली शादी रौनक सैमसं से हुई थी जिससे इन्हों ने बहुत जल्दी डिवार्ज भी ले लिया डिवार्ज का में कारण था दोनों के बीच नोगजों फिलाल दो दीपिका शोईब के साथ काफी होश है अपनी कड़क आवाद सॉलिड पसनालिटी और कमाल की आक्टिंग के लिए जानी जाने वाली अश्वनी कल सेकर ने भी एक नहीं बलकि दो बार शादी की है तमाम टीवी सीरियल और मुवीज में काम कर चुकी अश्वनी को आपने हाली में भूल भुलया टू में जरूर देखा होगा जहां इनका फ़णी अंदास देखने में मिला और बात अगर इनकी शादियों की करें तो अश्वनी ने पहल पूसरी शादी जिस्से की उसे आप सभी जानते हैं वो एक बहतरीन विलन और कमाल के पुलिस ऑफिसर का रोल करने के लिए जाने जाते हैं अरे हम बात कर रहे हैं मिरनाली शर्मा की जी हाँ दोनों को गोलमाल फिल्म के दौरान प्यार हुआ और फिर दोनों ने जीवन भर वैसे तो हम आपके हैं कौन में आपने इने जरूर देखा होगा इस फिल्म में अपने मासूम और बेहत मजबूत रोल से रेडू का सहाणे ने ओडियंस पर जो छाप छोड़ी थी ना वो कमाल है और आज भी कायम है अब केवल इसी फिल्म से ही नहीं बलकि और भी कई फिल पहली शादी एक मराठी थीटर राइटर और डारेक्टर से होई थी जो कुछ वजहों के चलते जादा दिन नहीं चल सकी और दोनों ने जल्दी शादी से चुटकारा पाने के लिए डिवॉर्स ले लिया इसके बाद रेडू का की मुलाकात होई आशुतोष राणा से जिन जाल दोनों के दो बेटे हैं और कपल अपनी शादी से काफी जादा खुश है नमबर फो नीलीमा अजीम बॉलीवुड को दो कमाल के अक्टर देने वाली नीलीमा अजीम के भी अपने समय में कोई कम चर्चे थोड़ ना थे ये कमाल की एक्टरस क्लासिकल डांसर और राइ फिर से शुरू कर दिया इसके बाद इन्होंने राजेश कटर से शादी की और इनसे भी इनका रिष्टा काफी अच्छा नहीं रहा जिसके कारण इनसे भी नीलीमा का डिवॉर्स हो गया हाला कि इन दोनों का एक बेटा भी है जिसका नाम इशान कटर है जो कि एक बहुत ही ब्यूटिफुल एंड वेरी टैलेंटर अक्रस श्वेता दिवारेगी जिन्होंने जिस शो में कदम रखा उसकी टी आरपी आसमान शोने को त्यार हो गई उन्होंने कभी हमें कसोटी जिंदगी की जैसे सीरियल में प्रिर्णा बनकर तो कभी परवरिश जैसे सीरियल में ए घाल डगाकर अलग हो गए इनकी पहली शादी राजा चौदरी से हुई थी जिन से इनकी एक बेटी पलक्तिवारी भी जिन्से इनका एक बेटा रयांश है हलागी अभिनो हो के शादी इनका रिष्टा नहीं चल सका और दोनों अलग हो गये बस तब से ही श्वेता एक और हो चुकी है जिसके बारे में किसी को कोई खबर नहीं है अर्चना ने आज तक उस अक्टर का नाम किसी को नहीं बता है क्योंकि उनका माना था कि इससे उनके करियर पर गलत असर पड़ेगा और साथ ही इससे उनकी शादी शुदा जिंदगी में भी प्रॉब्लम आ सकती है अर्चना अपने पहले डिवार्ट से इतनी जादा निराश हो गई थी कि इन्होंने दुबारा शादी करने के बारे में एकदम सोचना बंद कर दिया पर तभी इनके जीवन में परमीट सेठी की एंट्री होई जिन्होंने सब के खिलाब जाकर अर्चना का साथ कभी नहीं चुड़ा और तो और उनके करियर के लिए पूरे चार से पांच साल दोनों की शादी की खबर को मीडिया से दूर ही रगा फिलाल दोनों अपनी शादी से काफी खुश हैं और दोनों के दो प्यारे बेटे भी हैं नमबर वन किरन खेर अक्टर्स किरन खेर अपनी खुफसूरती के लिए पहचानी जाती हैं और साथ ही बहतरीन आक्टर्स तो है ही हैं उन्होंने बॉल्ली ओड में काफी नाम कवाया और एक से बढ़ कर एक मुवीज में काम किया उन्होंने इंडियन सिलेमा और थीटर दोनो में काफी अच्छा कॉंटुबिशन दिया और इनकी पॉस्नल लाइफ में दो शादियों का डाग जुड़ चुका है किरन खेर ने दूसरी शादी अनुपम खेर से रचाई और ये दोनों अपनी पहली शादी से पहले ही एक साथ थीटर में काम करते थे वही से काफी अच् चल नहीं सगा और तभी दोनों दुबारा एक थीटर प्ले के लिए टकरा गए और तब अनुपम ने किरन को प्रपोस कर दिया जिसके बाद दोनों ने अपनी पहली शादी से डिवार्च लेकर खुशी-खुशी शादी कर ली किरन की पहली शादी से एक बेटा भी है जिस इसे ही इंट्रस्टिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए